Hello and welcome guys on my YouTube channel. तो गाइज क्या हाल चाल, उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूँ Minecraft 1.20 के लिए Item Duplication Glitch, जिसकी मदद से आप अपने वर्ल्ड में आइटम्स को डुप्लीकेट कर सकते हो। ग्लिच को करने से पहले ही आपको बता दूँ, ग्लिच थोड़ा सा खतरनाक है, इसमें आपकी जान भी जा सकती है और ग्लिच को करने के लिए आपकी गेम के अंदर स्पीड काफ़ी तेज़ होनी चाहिए। तो इस ग्लिच को करने के लिए आपको चाहिए एक चेस्ट और एक मैग्मा ब्लॉक, और गाइज साथ ही आपको वो सभी आइटम्स ले लेने हैं जिनको आपको डुप्लीकेट करना है। तो गाइज मैंने चेस्ट ले ली, मैग्मा ब्लॉक ले लिया और ये आइटम्स भी ले लिए। अभी गाइज हमको क्या करना है, एक ब्लॉक डिग करना है और मैग्मा प्लेस कर देना है। इसके साइड में एक चेस्ट प्लेस कर कर तुरंत हमको अपने वर्ल्ड को सेव एंड क्वाइट कर देना है। अभी वर्ल्ड से बाहर आने के बाद हमको तुरंत अपने गेम के अंदर मतलब वर्ल्ड के अंदर वापस चले जाना है। वर्ल्ड के अंदर वापस आने के बाद हमको फटाफट से अपने सभी आइटम्स को चेस्ट के अंदर रखना है, हमको जिनको भी डुप्लीकेट करना है। और गाइज इस मैग्मा ब्लॉक के ऊपर खड़े हो जाना है। और गाइज हमको तब तक डैमेज लेना है जब तक हमारे दो हार्ट ना बचे। और गाइज जैसे ही हमारे दो, दो हार्ट बचे हमको अपने डिवाइस का बीच वाला बटन दबाना है और गेम से बाहर चले आ जाना है। और गाइज गेम को हमको साइड से भी उड़ा देना है। और गाइज तुरंत हमको गेम के अंदर वापस आना है। और गाइज ये काम ना हमको काफ़ी तेज़ी से करना है। अगर गाइज हम थोड़ा बहुत भी लेट हुए तो गाइज या तो देखो हम मैग्मा से डैमेज ले लेकर मर जाएंगे या गाइज हमारा ग्लिच वर्क नहीं करेगा। बाकी गाइज गेम के अंदर वापस आने के बाद अभी हमको अपने वर्ल्ड में वापस चले जाना है। तो गाइज अभी हम अपने वर्ल्ड में वापस आ चुके हैं और हमारी पोजीशन भी चेंज हो चुकी है। पहले हम मैग्मा पर खड़े थे और हमारे हार्ट भी काफ़ी कम हो गए थे, लेकिन अभी अपनी हेल्थ भी काफ़ी है और हमने जो इन्वेंट्री में से सामान चेस्ट में रखा था वो भी अपनी इन्वेंट्री में है। और साथ ही साथ ये सेम आइटम्स अपनी चेस्ट के अंदर भी आ चुके हैं, मतलब कि गाइज अभी अपने ये सारे आइटम डुप्लीकेट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप इस Item Duplication Glitch को कर सकते हो और अपने आइटम्स को डुप्लीकेट कर सकते हो। बाकी गाइज इस ग्लिच को करने का एक दूसरा तरीका और भी है। दूसरे तरीके से इस ग्लिच को करने के लिए आपको मैग्मा की जगह एक नेदररैक का ब्लॉक ले लेना है और एक फ्लिंट एंड स्टील ले लेनी है। बाकी गाइज आपको वो आइटम्स ले लेने हैं जिनको आपको डुप्लीकेट करना है और चेस्ट तो लेनी ही है। अभी ग्लिच करने के लिए हमको एक ब्लॉक तोड़कर नेदररैक प्लेस कर देना है। इसके साइड में चेस्ट प्लेस कर कर हमको नेदररैक के ऊपर आग लगानी है और तुरंत अपने वर्ल्ड को सेव एंड क्वाइट करना है। उसके बाद गाइज हमको अपने वर्ल्ड में वापस चले जाना है। बिल्कुल सेम प्रोसेस है, जैसा हमने मैग्मा ब्लॉक के साथ किया था वैसा ही हमको अभी करना है। बस ये काम करने के लिए गेम के अंदर स्पीड होनी जरूरी है। अभी गाइस वर्ल्ड के अंदर वापस आने के बाद हमको चेस्ट के अंदर उन आइटम्स को रख देना है जिनको हमको डुप्लीकेट करना है। और गाइस चेस्ट के अंदर आइटम्स रखने के बाद हमको आग के ऊपर खड़े हो जाना है और तब तक डैमेज लेना है जब तक हमारे दो हार्ट ना बचे। जैसे ही दो हार्ट होने को आए बीच वाले बटन को दबाना है, गेम से बाहर चले आना है। अभी गेम को साइड से भी कट कर देना है और गेम के अंदर फिर से वापस से चले आना है। गाइज आपको फिर से बता देता हूँ, ग्लिच करने में थोड़ा सा रिस्क है, अगर आप थोड़ा सा भी लेट हो जाओगे तो आपकी जान भी जा सकती है। चलो तो अभी गेम के अंदर वापस आने के बाद हमको फिर से अपने उसी वाले वर्ल्ड में चले जाना है।
अभी हम वर्ल्ड के अंदर वापस आ चुके हैं और हमारी पोजीशन भी चेंज हो चुकी है, अपनी हेल्थ भी कंप्लीट हो चुकी है, अपनी इन्वेंट्री में भी आइटम्स हैं और अपनी अभी चेस्ट के अंदर भी आइटम्स आ चुके हैं। मतलब कि गाइस अपना Item Duplication Glitch सक्सेसफुल हो चुका है। तो आप भी इसी तरीके से इस Item Duplication Glitch को कर सकते हो और अपने आइटम्स को डुप्लीकेट कर सकते हो। और गाइस हो सकता है कि आपसे एक दो बारी में ये ग्लिच ना हो तो गाइस आप एक दो बारी ट्राई करना, ये हो जाएगा और आप, आपके आइटम डुप्लीकेट हो जाएंगे। बाकी तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से लाइक करना, चैनल पर नए हो तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना।